नमस्कार, Prabhasakshi Newsroom में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अंकित सिंह। दिल्ली में कोरोना के बढ़ते मामलों के मद्देनजर लागू की गई नई पाबंदियों के मद्देनजर आज विभिन्न मेट्रो स्टेशन के बाहर लोगों की लंबी कतारें देखी गई। संक्रमण के मामले बढ़ने के कारण दिल्ली आपदा प्रबंधन प्राधिकरण द्वारा लगाई गई नई पाबंदियों के मद्देनजर दिल्ली मेट्रो की ट्रेन सेवाएं 50% सीट क्षमता के साथ परिचालित हो रही है तथा खड़े होकर यात्रा करने की अनुमति नहीं है। इसी कड़ी में आज दिल्ली के विभिन्न मेट्रो स्टेशनों और बस स्टैंड पर यात्रियों को परेशानी झेलनी पड़ी है। ऑफिस समय पर पहुंचने के लिए उन्हें भागम भाग की स्थिति उनमें देखी गई है। कई मेट्रो स्टेशन तो ऐसे थे जहां प्रतीक्षा का समय एक घंटे तक हो गया। इसको लेकर यात्रियों में झल्लाहट की स्थिति भी देखी गई। लक्ष्मी नगर मेट्रो स्टेशन के बाहर खड़े एक युवक ने बताया कि मैं यहां एक घंटे से रुका हुआ हूं। मेट्रो स्टेशन के बाहर इतनी लंबी लाइनें हैं कि मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं अंदर कैसे जाऊं। मुझे लाइन में ही घंटों लग जाएंगे। दिल्ली मेट्रो रेल निगम ने कहा कि दिल्ली में कोविड-19 से निपटने के लिए दिल्ली सरकार द्वारा जारी नवीनतम दिशा निर्देशों के मद्देनजर कुछ प्रतिबंधों के तहत मेट्रो के अंदर यात्रा की अनुमति होगी। डीडीएमए द्वारा नए मानदंडों की घोषणा किए जाने के तुरंत बाद नए प्रतिबंध तत्काल प्रभाव से लागू हो गए और सुबह के समय लंबी कतारें लग गईं। सुबह के समय अधिकतर लोग मेट्रो का उपयोग कार्यालय जाने के लिए करते हैं। लक्ष्मी नगर, अक्षरधाम अन्य स्टेशन पर लोगों को समय भी अधिक लगा। कई लोगों ने फेसबुक और ट्विटर पर इसको लेकर शिकायत भी की है। सबसे बड़ा सवाल यही है कि आखिर दिल्ली में इस तरह की व्यवस्थाएं कब तक रहेंगी, क्योंकि लोगों की परेशानियां बढ़ रही हैं, साथ ही साथ लोगों को समय पर कार्यालय भी पहुंचना है और यही कारण है कि जो पैसेंजर हैं उनमें कंफ्यूजन की स्थिति देखी जा रही है। साथ ही साथ अब कहीं ना कहीं ऑड इवन फॉर्मूले के तहत जो बाजार खोल रहे हैं उसको लेकर ग्राहकों में भी कंफ्यूजन है। खुदरा कारोबारियों के संगठन भारतीय खुदरा संघ ने कहा कि दिल्ली सरकार द्वारा कोविड-19 महामारी पर काबू पाने के लिए दुकानों, रेस्टोरेंट और मॉल पर लगाए गए प्रतिबंध पक्षपातपूर्ण हैं। आरएआई ने कहा कि इस तहत येलो अलर्ट के तहत रातों रात प्रतिबंध लगाने से कारोबार के लिए अनिश्चितता का माहौल बन गया है। सम-विषम पर आधारित प्रतिबंधों ने उपभोक्ताओं के बीच भ्रम को बढ़ाने का काम किया है। खुदरा संगठन ने यह भी आरोप लगाया कि भंग, भ्रम के कारण भीड़ बढ़ गई है, जिससे ऐसे उपायों का मकसद भी असफल हो जाता है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार भारत में अभी तक कोरोना वायरस के नए स्वरूप ओमिक्रॉन के सात सौ इक्यासी मामले सामने आ चुके हैं, जिनमें से 241 लोग संक्रमण मुक्त हो चुके हैं और अन्य स्थानों पर चल गए हैं। ये मामले 21 राज्यों तथा केंद्र शासित प्रदेशों से आए हैं। दिल्ली में सबसे अधिक 238 मामले दर्ज किए गए हैं। इसके बाद महाराष्ट्र में एक सौ सड़सठ, गुजरात में तिहत्तर, केरल में पैंसठ, तेलंगाना में बासठ मामले सामने आए हैं। राष्ट्रीय राजधानी में मंगलवार को कोविड के चार सौ छियानवे नए मामले सामने आए, जो 4 जून के बाद से सर्वाधिक मामले हैं। वहीं संक्रमण से एक व्यक्ति की भी मौत हो गई है। दिल्ली में संक्रमण की दर शून्य दशमलव आठ नौ प्रतिशत है।